साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर। तो अब हम यहाँ पे केमिस्ट्री के कुछ पार्ट को कवर कर रहे हैं, जैसा कि हमने पिछले पार्ट में मैंने आपको डिग्री सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया। अब इसके बाद जो मैं आगे चलूंगा, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आपके, ये क्वेश्चन जो लगा हुआ है ये भी क्वेश्चन आपका ICMR 2022 का क्वेश्चन लगा हुआ है और water के रिगार्डिंग यहाँ पे बातें की गई हैं। और इसी तरीके से एक क्वेश्चन और भी मैंने फ्रेम किया है। तो water जो है, जैसा कि आपने कभी सी एस आई आर की भी यूनिट उठाया होगा, और मैंने हमेशा आपको बोला है कि चूंकि अगर आप एलिमेंट में केमिस्ट्री के फॉर्म में जाते हैं तो हाइड्रोजन जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका एलिमेंट है। तो मैं इसको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको हाइड्रोजन जरूर पढ़ना चाहिए। मैं पहली बात तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके पास समय हो तो क्या-क्या चीजें पढ़ लीजिएगा, हाइड्रोजन जरूर पढ़ लीजिएगा। इसी तरीके से आप एच टू ओ टू पढ़ लीजिएगा, ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल होता है। और हाइड्रोजन ही जो होता है वो आपके water बनाने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और चूंकि water के बारे में आपने पढ़ा होगा कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, कहीं पर भी आप देखेंगे किसी भी चीजों को आप एनालिसिस करेंगे तो आपको water में एक यूनिक प्रॉपर्टी आपको देखने को मिलेगा। और सी एस आई आर में भी आप जाते हैं तो आपको एक शायद एक चैप्टर में आपको water पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। लैलिंजर उठाएंगे, कहीं उठाएंगे तो water के बारे में आपको एक पूरा चैप्टर मिलता है। तो यहाँ पर हम water के रिगार्डिंग डिस्कस करने वाले हैं, जहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। तो बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, मैंने आप वहीं से उठाया हुआ है। तो अगर आप इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप एनसीईआरटी उठा सकते हैं। बाकी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे और मैं आपको बताता जाऊंगा कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट पहलू है जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, एकदम धैर्य के साथ सुनिएगा, बहुत ही मजा आने वाला है। तो जैसे कि water क्या होता है, a major part of the all living organism is made up of water. Human body has about 65% and some plant have much as 95% water होता है। ये डेटा आपको याद रखना है, ठीक है। अगर मैं ह्यूमन बॉडी की बात करता हूं तो यहाँ पे लगभग आपके 65% जो आपका कंटेंट होता है, अगर आप अपने सेल्स की स्ट्रक्चर को भी आप जाके देखेंगे तो वहां पे water कंटेंट बहुत ज्यादा होता है, 65% है। और अगर मैं प्लांट की बात करता हूं तो वहां पे 95% कंटेंट जो है वो आपका water होता है। It is a crucial compound for the survival of the all living organism. इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, किसी भी चीज को जब आप डिसॉल्व करते हैं वो मोस्टली आप water में करते हैं। तो ये आपका ग्रेट सॉल्वेंट, सबसे बढ़िया सॉल्वेंट जो होता है वो माना जाता है। जब आपने कभी सोल्यूशन पढ़ा होगा तो आप यही पढ़ते हैं, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, ठीक है, यही तो पढ़ते हैं, इज इक्वल टू सोल्यूशन। तो जो आपका water होता है ये एक बहुत बढ़िया सॉल्वेंट होता है। जब कभी भी आपने घर पे शरबत बनाया होगा या नमक चीनी आप मिक्स करते हैं, कोई भी चीज अगर आप मिक्स करते हैं तो बहुत ही आसानी के साथ क्या होता है वो मिक्स हो जाता है, ठीक है। तो इसको कहा जाता है कि water की जो प्रॉपर्टी होती है ये एक्सीलेंट सॉल्वेंट, ये टर्म इस्तेमाल किया जाता है। The distribution of the water over the earth surface is not uniform. The estimated world water supply जो है ये आपको दिया गया है। अब जैसे ओशियन में, समुद्र में सबसे ज्यादा water है, 97.33% water है। बाकी अगर आप नीचे की तरफ आते जाएंगे तो आपको पोलर आइस और ग्लेशियर में ज्यादा मिलेगा। बाकी अगर आप ग्राउंड water, लेक्स वगैरह में जाएंगे तो आपको परसेंटेज water कम मिलेगा। तो खैर ये चीज आपको उतना नहीं जाननी है, बस आपको इतना जानना है कि सबसे ज्यादा जो water कंटेंट है वो आपका कहाँ पे है, वो आपका ओशियन में है।
अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट खेल स्टार्ट होता है physical properties of the water. तो water की प्रॉपर्टीज क्या होती है? कलरलेस होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, कोई उसमें कलर नहीं होता है। टेस्टलेस होता है, कोई इसमें स्वाद नहीं होता है, एक तरीके का लिक्विड है। इट्स फिजिकल प्रॉपर्टी जो कि आपको नेक्स्ट टेबल में दी गई है, जो मैं आपको बताऊंगा, along with physical property of the heavy water. इसके बाद the unusual property of water जो होता है, कुछ यहाँ पे water की अनयूजुअल प्रॉपर्टीज होती हैं। In the condensed phase liquid and solid states are due to the presence of extensive hydrogen bonding between the water molecule. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जैसा कि मैं आपको बहुत सारी चीजों में कॉन्सेप्ट देता रहता हूँ कि आप इसको 100% तो नहीं कह सकते हैं, बट 95% केसेस में अगर आपसे बॉन्डिंग के रिगार्डिंग कैसे कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछा गया कि बेटा इस पर्टिकुलर चीज में बहुत ही अनयूजुअल चीजें देखने को मिल रही हैं और एक ऑप्शन में आपको हाइड्रोजन बॉन्ड दिया गया है, तो मान के चलिए कि मान के चलिए कि उस क्वेश्चन का जो आंसर हो सकता है वो हाइड्रोजन बॉन्ड हो सकता है, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड अपने में एक ऐसा बॉन्ड है जो बहुत चीजों के लिए अनयूजुअल प्रॉपर्टी को प्रदान करता है। ठीक है, तो मैं एक्सक्लूसिवली नहीं कहूंगा, बट 95% केसेस में जो किसी भी चीज का जो वियर्ड बिहेवियर होता है उसके लिए जो होता है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये पर्टिकुलर चीज आपको याद रखनी है, जिसको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख देता हूँ। अब इसमें क्या है, जो water की आपकी जो अनयूजुअल प्रॉपर्टी है, due to the this leads to the high freezing point, high boiling point भी water का बहुत ज्यादा होता है, फ्रीजिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा होता है, हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन होता है, हाई हीट ऑफ फ्यूजन होता है in comparison to H two S and H two S. ये आपके दो एलिमेंट्स और हैं, अगर मैं हाइड्रोजन सल्फाइड या और भी एलिमेंट्स की मैं बात करता हूं तो उनके कंपैरिजन में water की ये सारी चीजें बहुत हाई होती हैं और उसका जो सिंपल सा कारण है वो क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। तो अगर आपसे पूछेगा कि water का हाई फ्रीजिंग पॉइंट है, हाई बॉइलिंग पॉइंट है या हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन है, तो इसका रीजन क्या है, तो हम इसका रीजन के लिए हम क्या बोलेंगे, हम इसके रीजन के लिए केवल यही बोलेंगे कि इसके रीजन के लिए मेरा हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है वो जिम्मेदार है, जो कि मैं यहाँ पे इसको हाईलाइट कर देता हूँ। In comparison to other liquid, water has a high specific heat होता है, थर्मल कंडक्टिविटी होती है, सरफेस टेंशन होता है, डाइपोल मोमेंट भी सबसे ज्यादा होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, यही डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का क्वेश्चन अभी आपका सी एस आई आर, बहुत दूर नहीं जा रहा हूँ, सी एस आई आर जो अभी आपका पेपर हुआ है ना इसी बार मर्ज साइकिल में 2023 का जो जून का पेपर हुआ है, वहां पे शिफ्ट 1 या सेकंड में एक क्वेश्चन आया था कि इथेनॉल और water में कंपैरिजन कराया था कि कुछ अनयूजुअल प्रॉपर्टी है तो उसके लिए क्या प्रॉपर्टी रिस्पॉन्सिबल है, तो उसमें एक ऑप्शन में डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट दिया था और water की जो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू होती है वो 78 होती है, तो इसको भी आप याद रखेंगे। These property allow water to play a key role in the biosphere. समझ रहे हैं? तो डाइपोल मोमेंट, थर्मल कंडक्टिविटी, दुनिया भर की जो चीजें हैं वो water में क्या होती हैं, ज्यादा होती है। तो इस पर्टिकुलर कहानी को हम याद रखेंगे। इसके बाद अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं और मैं इसको और अच्छे से अगर मैं समझना चाहूं तो इसमें मुझे क्या समझना है, the heat of vaporization and heat capacity are responsible for moderation of the climate and the body temperature of the living being. Obvious सी बात है, ये वेपराइजेशन, हीट, ये सारी चीजें जो होती हैं वो क्लाइमेटिक कंडीशन को भी रेगुलेट करती हैं और ये टेक्निकल टर्म जो water के लिए इस्तेमाल किया जाता है एक्सीलेंट सॉल्वेंट, ये आपको याद रखना है। जब कोई बहुत बढ़िया आदमी क्वेश्चन फ्रेम करेगा या आपसे इंटरव्यू में पूछेगा तो वो एक्सीलेंट वर्ड का इस्तेमाल करता है, ठीक है। तो इसीलिए water के साथ एक्सीलेंट वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है कि ये एक्सीलेंट सॉल्वेंट है। बहुत सारी चीजें जो होती हैं वो बढ़िया से डिसॉल्व हो जाती हैं। For transportation of the ion and molecule required for plant and animal metabolism, जो भी आपके प्लांट में आयन्स या किसी भी चीज की आवश्यकता होती है वो water में डिसॉल्व होके मूव करके जाता है। इसके बाद due to the hydrogen bonding with polar molecules even covalent compounds like alcohol and carbohydrate dissolve in the water. यहीं पर ही क्वेश्चन आपका छिपा हुआ है कि बहुत सारे पोलर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, मतलब जिनके पोलर का मतलब क्या है, जिनके ऊपर चार्ज होगा, ठीक है, तो जो आपके पोलर मॉलिक्यूल होते हैं वो भी water में डिसॉल्व हो जाते हैं। तो उसका कारण क्या है, उसका कारण हमने क्या समझा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। बस इतना याद रखना, इसके अलावा दुनियादारी आपको नहीं जाननी है, ठीक है, बस इतनी बात आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि कंपो जो आपके पोलर कंपाउंड है वो water में डिसॉल्व हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं, क्योंकि क्यों हो जाते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। अब मैं यहाँ पे अगर शॉर्ट में समराइज करूँ, जो कि मैंने यहाँ पे लगा दिया है, physical properties of the water, तो कलरलेस है, ओडरलेस है। ऑर्डरलेस का मतलब ये भी होता है, टेक्निकल टर्म होता है, कोई इसमें स्मेल नहीं होता है, ठीक है, स्मेल आपको नहीं मिलेगा कि कोई ऐसा पर्टिकुलर स्मेल नहीं होता है कि आपको खुशबू आएगा water से या क्या चीज है। अगर, अगर कोई पानी बहुत ज्यादा आपने सड़ा नहीं दिया है तो अनटिल अनलेस water में क्या होता है, कोई ऑर्डरलेस नहीं, ऑर्डर नहीं होता है, मतलब खुशबू नहीं होती है या कोई पर्टिकुलर स्मेल नहीं होता है, टेस्टलेस होता है, ये याद रखना है। लिक्विड स्टेट में होता है एट द रूम टेम्परेचर, कोई दिक्कत नहीं है। बॉइल कितने पर होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर बॉइल हो जाता है। Changes into gaseous state where it freeze होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर, ये आइस में कन्वर्ट हो जाता है। ये बात याद रखेंगे। Water molecule undergo extensive hydrogen bonding करता है। One water molecule forms 4 hydrogen bonding, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। एक water का मॉलिक्यूल जो होता है वो 4 हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, ठीक है। ये डेटा आपको याद रखना है। और 4 हाइड्रोजन का जो ये नंबर है ये कहीं आपने और भी पढ़ा होगा, ठीक है। तो इसको सोचिएगा कि 4 डिजिट मैंने और कहाँ पढ़ा है। अगर मैं आपको इसको एग्जाम्पल में लर्न कराना चाहूँ तो आपका जो एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल होता है वो 4 ऑक्सीजन को कैरी करता है, ठीक है। तो इसी तरीके से ये डेटा को भी कनेक्ट करते रहिएगा, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है सीधा सीधा पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर चीज को हमने समझ लिया। The extensive existence of hydrogen bonding responsible for high freezing point, high boiling point, high value of specific heat, high latent heat of fusion, high latent heat of vaporization in comparison to those of H2S and H2SE, जो मैंने अभी आपको समझा दिया, ठीक है। बाकी एक्सीलेंट सॉल्वेंट है, इसको हमने समझ लिया है। इसके अलावा अल्कोहल, अमोनिया, कार्बोहाइड्रेट डिसॉल्व हो जाते हैं due to the formation of hydrogen bonding. तो ये पर्टिकुलर चीज याद रखिएगा, हो सकता है एग्जाम में आपसे पूछे कि अल्कोहल है, अमोनिया है, ये सारी चीजें आपकी डिसॉल्व हो जाती हैं water में, उसका रीजन क्या है, तो मैं क्या कहूंगा, मैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक फी-, एक चीज मैंने और लगाया है। अब जैसे water को हम यूनिवर्सल पोलर सॉल्वेंट कहते हैं because of permanent dipole moment होता है। इसकी वैल्यू जो होती है वो आपका 1.84 है, इसको लर्न करना पड़ेगा आपको।
Water का क्लासिफिकेशन अगर किया जाएगा तो hard water and soft water दो तरीके के होते हैं। Water containing soluble calcium and magnesium के साल्ट्स होते हैं like bicarbonate, chloride and sulphate, जिसमें होते हैं उसको हम हार्ड water कहेंगे। ऑब्वियस सी बात है कि इसमें कोई और कंटेंट, कंटेंट होते हैं, और जिसमें साल्ट नहीं होता है उसको हम सॉफ्ट water कहते हैं। बस सिंपल सी कहानी, सॉफ्ट का मतलब ये जो बढ़िया हो, अच्छा हो, तो यानी कि जो साल्ट नहीं होगा, मतलब क्यों, ऑब्वियस सी बात है ना, water तो जमीन से, मगर आपने कभी पानी देखते हैं तो उसमें क्या होता है बहुत, तभी तो आप आर ओ और यूज करते हैं या मिलिक्यू आपके लेबोरेटरी में यूज करते हुए आप नहीं चाहते हैं कि किसी भी तरीके का जो water में जो आपके कंपोनेंट्स हैं, या कभी आपने water पिया होगा, कहीं पर जाते हैं, अपने घर का पानी आपको अच्छा लगता है, लेकिन कहीं दूसरे जगह पे आपने गए पानी पिया, आपको वहां का पानी खारा लगा, मतलब अच्छा नहीं लगा। तो क्यों नहीं अच्छा लगा? क्योंकि वहां पे कुछ साल्ट कंटेंट अवेलेबल है उस पर्टिकुलर water में। बेसिकली वो कौन सा साल्ट होता है, वो आपका कैल्शियम और मैग्नीशियम का साल्ट होता है। ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बन सकता है। बेसिकली वो बाइकार्बोनेट होंगे, ठीक है, या क्लोराइड होंगे या सल्फेट होंगे। The hardness of water में भी टेम्परेरी हो सकता है या परमानेंट हो सकता है। टेम्परेरी हार्डनेस जो होता है, टेम्परेरी का मतलब जो होता है बेटा, टेम्परेरी का मतलब जो परमानेंट ना हो, सिंपल सी कहानी है। तो टेम्परेरी को आप ठीक कर सकते हो, जब आप इसको बॉईल करते हो तो टेम्परेरी हार्डनेस दूर हो जाते हैं। तो टेम्परेरी हार्डनेस जो होता है वो due to the presence of the bicarbonate of the bicarbonate of the calcium और मैग्नीशियम के जब बाइकार्बोनेट्स होते हैं, ठीक है, मतलब C A H C O three, ये जो कहानी होगी बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला यही होगा C A H C O three, ठीक है, बाई का मतलब हाइड्रोजन उसमें रहता है, ठीक है। तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट जब होंगे तब टेम्परेरी होगा, और परमानेंट जो होते हैं जब उसमें presence of the soluble calcium और मैग्नीशियम के सल्फेट या क्लोराइड होते हैं तब वो परमानेंट हार्डनेस देते हैं। तो ये चीज याद रखिएगा। बाकी अगर मुझे water को ठीक करना है, अगर मुझे हार्डनेस को दूर करनी है, तो इस फिनोमिना को सॉफ्टनिंग ऑफ the water कहते हैं, ठीक है। बहुत ही आसान है, कुछ करना नहीं है, आसानी से समझते जाओ। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री वैसे भी आसानी होती है, ये सब चीजें आपने पढ़ा भी होगा अपने नाइन्थ टेंथ ट्वेल्थ में, अपने बोर्ड एग्जाम में। बस आपको एक बार केवल सिंपल सा रिकॉल करना है। और जितने भी मैंने यहाँ पे पॉइंट्स उठाए हैं, ठीक है, एकदम बुलेट पॉइंट्स हैं, इसके बियॉन्ड मतलब कहीं पर भी कुछ नहीं चलेगा, ठीक है। सब इंपॉर्टेंट वाटर सॉफ्टनर्स जो होते हैं वो आपके, अगर आपको ठीक करना है तो आप N A two C O three से कर सकते हो। एक आपने पढ़ा होगा कैलगॉन मेथड होता है जिसमें N A two N four वगैरह होता है, अगर आप याद कर सकते हो, ठीक है। और बाकी एक परम्यूटेड विधि होता है, ठीक है। तो बस इतनी बातें याद रखो, बाकी मैं थोड़ा सा आगे लगा दिया हूँ, डिटेल में मैं आपको समझा दूंगा। तो यहाँ तक कहानी आपका हो गया है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, आपके कंपैरिजन किया जाए water और डी टू ओ, एक्चुअली में क्या आ रहा है, हालांकि डी टू ओ जब आप हाइड्रोजन पढ़ेंगे तो मैं हाइड्रोजन का भी जिक्र करूंगा। जैसे मैंने आपको बताया था कि हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं, एक आपका वन एच वन होता है, एक आपका वन एच टू होता है और एक आपका वन एच थ्री होता है। जिसमें वन एच थ्री जो है वो मैंने आपको बता दिया है, वो आपका रेडियो एक्टिव है। वन एच वन जो होता है ये आपका इंटरेस्टिंग है क्योंकि यहाँ पे न्यूट्रॉन नहीं होता है। वन एच टू जो होता है इसको हम ड्यूटीरियम बोलते हैं, ठीक है। प्रोटियम इसका नाम भी ऐसे चलता है, प्रोटियम होता है, ड्यूटीरियम होता है, ट्राइटियम होता है, ठीक है। ये वाला ट्राइटियम होता है, ट्राइटियम जो है वो आपका रेडियो एक्टिव है। अब ये ड्यूटीरियम जो होता है ये आपका हैवी water डी टू ओ बनाता है, ठीक है। जैसे water का फॉर्मूला एच टू ओ होता है, तो जो ये आपका वन एच टू होता है ये आपका डी टू ओ बनाता है, जो कि आपका कुछ इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करता है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, हैवी water बोलते हैं टेक्निकली, ठीक है। और ये आपका मॉर्डेंट के तरीके यूज किया जाता है। बस इतना याद रखिएगा, जब आप न्यूक्लियर रिएक्शंस पढ़ते हैं या न्यूक्लियर वगैरह जब आपकी रिएक्शंस होती हैं तो जो आपका हैवी water होता है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, हैवी water बोलते हैं। और बस एक चीज याद रखिएगा, ये आपका मॉर्डेंट के तरीके काम करता है, मतलब उनके रिएक्शंस को मेंटेन करने के लिए मंदक, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, मंदक, मतलब धीमा करने के लिए या तेज करने के लिए कुछ भी है, तो ये आपका मॉर्डेंट के तरीके काम करता है। बाकी मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में जब मैं आपको हाइड्रोजन पढ़ाऊंगा तो वहां पे मैं क्लियर कर दूंगा, बट अगर पढ़ रहे हो तो इतना जान लो। अब यहाँ पे जो चार्ट है दोनों का मॉलिक्यूलर वेट जो है वो यहाँ पे बस इतना आपको याद रखना है कि जो अगर मैं मॉलिक्यूलर मास की बात करता हूँ तो water का 18 होता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। डी टू ओ का जो होता है वो 20 होता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा कि मॉलिक्यूलर what, molecular mass किसका ज्यादा है, हैवी water का ज्यादा है कि water का ज्यादा है, तो हैवी water का ज्यादा है, ठीक है। इसके अलावा मेल्टिंग पॉइंट लगभग दोनों का सेम है। इसके अलावा बॉइलिंग पॉइंट में भी कोई बहुत विशेष फर्क आपको नहीं देखने को मिलेगा। बस आपको जो दूसरी चीज आपको याद रखनी है वो आपको क्या याद रखनी है, वो आपका हाँ डेंसिटी आपको याद रखना है, 1 होती है डेंसिटी water की। और इसके अलावा आपको डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपको याद रखना है, जो कि 78.39 जो होता है water का है और 78.06 जो है वो आपका हैवी water का है। तो दोनों का जो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वो आपका 78 है, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है और आपको मॉलिक्यूलर मास याद रखना है। बाकी आप बहुत ज्यादा जाओगे तो फंस जाओगे, तो उतना मैं नहीं कहूंगा कि आप जाके पढ़ो, तो इतनी चीजें आपको याद रखनी है। अब अगर मैं water के स्ट्रक्चर के बारे में जाता हूं, जो कि अभी मैं आपको समझाऊंगा, जब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फिगर्स भी लगा दिए हैं। अब देखिए स्ट्रक्चर ऑफ द water का कैसा होता है, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। Water जो होता है वो तीन फेज में इसका स्ट्रक्चर देखा गया है, समझने की कोशिश की गई है। तो सबसे पहले जो तीन स्टेजेस हो सकते हैं, या तो वो गैस होगा, या तो वो लिक्विड होगा, या तो वो सॉलिड होगा। तो गैस फेज में क्या होता है, water exist as a discrete molecule होता है, मतलब ये अजीब तरीके का बिहेव करता है। Due to the presence of the two lone pairs, the geometry of the water get distorted and acquired to the bent geometry होता है with a bond angle 104.5 होता है। एक्चुअली में होता क्या है, जब आपने कभी हाइब्रिडाइजेशंस पढ़े होंगे, बहुत चीजें आपने पढ़ा होगा, तो जेन्युइन क्या होता है कि जब आप यहाँ पे क्या है कि दो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जब आप इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके जब आप इसकी बॉन्डिंग करेंगे, अब मैं बहुत बेसिक्स में नहीं जाऊंगा कि उसमें फिर जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, आपको एकदम केमिस्ट्री मुझे समझानी पड़ेगी, तो मैं इतना आपको समझ के चल रहा हूँ कि आपको इतना पता होगा कि कैसे यहाँ पे बॉन्ड्स वगैरह बनते हैं। तो water के केस में अनयूजुअल एंगल होता है एक सौ चार दशमलव डिग्री फाइव कला इसको बोलते हैं, एक सौ चार डिग्री फाइव कह सकते हैं, पॉइंट फाइव यहाँ पे एंगल होता है, ठीक है। OH की जो बॉन्ड लेंथ होती है वो 95.7 होता है, ये नहीं इंपॉर्टेंट है, ये आपका डिग्री इंपॉर्टेंट है। बॉन्ड एंगल हो सकता है आपसे पूछ ले। In water each OH bond is a polar होता है because of high electronegativity of the oxygen in comparison to the hydrogen. अब यहीं से याद रखिएगा, अगर मैं इलेक्ट्रोनिगेटिविटी की बात करता हूं तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा होती है कंपेयर टू द हाइड्रोजन.
बस आपको ये स्ट्रक्चर याद रखना है, दो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, डिस्टॉर्टेड ये मॉलिक्यूल होता है, थोड़ा बेंट ज्योमेट्री के फॉर्म में ही आपको देखने को मिलेगा। तो पहले स्ट्रक्चर में ही आपको बेंट स्ट्रक्चर दिखाया गया है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसकी डिग्री आपको याद रखना है और 95.7 जो है ये इसकी OH की दूरी है। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी जो होती है वो आपकी ज्यादा होती है, बस आपको इतना याद रखना है, ठीक है। ये कहानी हो गई है। The water molecule as a dipole के फॉर्म में किस तरीके से आपको देखने को मिलता है वो बताया गया है, और orbital overlap picture in the water molecule. बाकी आप यहाँ पे कलर डायग्राम में भी देख सकते हैं। पहला स्ट्रक्चर जो है water से आपसे पूछेगा कि water का कैसा स्ट्रक्चर होता है, तो water का जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है, बेंट स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो यहाँ तक मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई बहुत ज्यादा यहाँ पे दिक्कत आने वाली है, ठीक है। तो थोड़ी बहुत बेसिक्स ही हैं, आपने कभी समझा होगा। हालाँकि बेंट का मतलब यही होता है कि झुका हुआ, थोड़ा सा ये झुका हुआ स्ट्रक्चर है, मतलब आपको अनयूजुअल स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो water जो है वो, अ, आपका क्या है, बेंट स्ट्रक्चर है। Water molecule as a dipole यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, और ऑर्बिटल ओवरलैप किस तरीके से होता है, तो खैर इतने डिटेल में आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ लिक्विड फेज में जब ये रहता है तो large number of water molecule associated together by the hydrogen bonding के द्वारा वो लिक्विड फेज में जुड़े होते हैं। इसके अलावा अगर आप इसके structure in the liquid phase में आप जाएँगे तो ये तरीके की आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, याद देख सकते हो, तो बस इसको समझ लो, बहुत ज्यादा अंदर जाना भी नहीं है, ठीक है, अगर जाके कुछ कर भी नहीं पाओगे, ठीक है। इसके अलावा सॉलिड फेज जो होता है ये आपका crystalline form of the water होता है, जिसको हम आइस बोलते हैं। At atmospheric pressure ice crystallize हो जाता है इन द हेक्सागोनल फॉर्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। But at very low temperature it condense to form cubic form. ये थोड़ा सा अनयूजुअल स्ट्रक्चर होता है जो आप देख सकते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ द आइस, इस तरीके की यहाँ पे स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। और यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं स्ट्रक्चर ऑफ द आइस. अब यहाँ के बारे में आपको थोड़ा सा मैं डिटेल में समझा देता हूँ। In ice each oxygen atom is surrounded by tetrahedrally by the four other oxygen atom. जो मैंने आपको बताया था अभी कि ऑक्सीजन कितने ऑक्सीजन से मतलब किस तरीके से वो चार हाइड्रोजन से बॉन्डिंग करता है, तो ये आपके फोर ऑक्सीजन एटम्स आते हैं। डिस्टेंस आपका दिया गया है। Moreover each oxygen atom is attach to the four hydrogen form, ये आपको याद रखना है। एटम से दो आपके कोवेलेंट बॉन्डिंग होती है और दो आपका क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। तो आपको याद रखना है चार बॉन्ड यहाँ पे बनाता है हाइड्रोजन, ठीक है, जिसमें से दो आपके कोवेलेंट होते हैं और दो आपके क्या होते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। मतलब ये पर्टिकुलर अगर आप उसके डिस्क्रिमिनेट करेंगे तब आपको पता चलेगा कि जो ऑक्सीजन एटम है वो चार हाइड्रोजन बॉन्ड, चार हाइड्रोजन एटम से जुड़ा होता है, सॉरी फोर हाइड्रोजन एटम से यहाँ पे जुड़ा होता है, बॉन्ड से नहीं, ठीक है। अगर मैं इसको क्लियर करके लिख देता हूँ, एक सेकेंड, ठीक है, इसको मैं क्लियर करके लिख देता हूँ कि जो आपका ऑक्सीजन है ये चार हाइड्रोजन से जुड़ा होता है, ठीक है, हाइड्रोजन एटम से जुड़ा होता है। अब इसमें जो बॉन्ड हो, कोई ना कोई बॉन्ड होगा, तो इसमें दो बॉन्ड आपके कोवेलेंट होते हैं और दो आपके हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, ठीक है।
इसके बाद जो आपको पढ़ना है, due to extensive hydrogen bonding the resulting structure of ice is open cage like structure होता है, पिंजड़े जैसा स्ट्रक्चर होता है, having a number of vacant spaces देखने को मिलते हैं। दस ice has a highly ordered three dimensional hydrogen bonded structure होता है। तो आइस को बहुत बढ़िया थ्री डी स्ट्रक्चर बताया गया है। अगर आप इसको देखते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे वैकेंट स्पेसेस भी होते हैं जब आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। उसका रीजन क्या है, आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। बस कुछ भी चीज आपको पढ़ना है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग पढ़ना है। और एक आपका जो यहाँ पे अरेंजमेंट होता है, ये आपका टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट आपको दिखा दिया गया है। Ice is a less denser than the water, तो ये भी आपको याद रखना है। Ice has an open cage like structure, मतलब ओपन खुले पिंजड़े जैसा स्ट्रक्चर होता है, विथ वैकेंट स्पेस होते हैं। Therefore less number of molecule are packed per ml. Melting of ice result in the breaking of the hydrogen bond, यानी कि जब आपकी आइस मेल्ट होती है तो हाइड्रोजन बॉन्ड क्या होता है, मेल्ट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद जो आपको नेक्स्ट प्रॉपर्टी याद रखनी है, जो मुझे आपको बतानी है, अ, यहीं के कंटिन्यूएशन में, in this way in this way the molecule come closer to each other in the liquid state than they were in the solid state. Thus ice has lower density than the water. तो आइस की जो डेंसिटी होती है वो water से कम होती है। This fact is of great ecological significance as ice formed on the surface of the lakes is less denser, so it does not sink off the bottom and provide thermal insulation of the water. कभी आपने देखा होगा कि आइस जो होता है वो water में मतलब सिंक नहीं हो जाता है, डूब नहीं जाता है। क्यों? क्योंकि आइस जो होता है उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। बस आपको इतनी बातें आपको याद रखनी है। डेंसिटी जो water की जो डेंसिटी होती है सबसे ज्यादा आपको किस टेम्परेचर पे देखने को मिलेगा, तो 4 डिग्री सेल्सियस पे जो होता है water की डेंसिटी सबसे ज्यादा होती है। ये एक आपका, अ, कह सकते हैं कि आपका एक डेटा है, इसको आपको याद रखना होगा। अब डेंसिटी ऑफ द water जो होता है वो दो फैक्टर को अफेक्ट करता है। The breaking of the hydrogen bond resulting into the closer packed structure आ जाता है। थर्मल एक्सपेंशन होता है, जब आप टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो आइस मेल्ट करती है, हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, मॉलिक्यूल आपस में कम करीब आ जाते हैं, जिससे वॉल्यूम कम हो जाती है। जब आपने देखा होगा कि जब आइस मेल्ट होता है तो उसकी वॉल्यूम जो होती है वो कम हो जाती है। And increasing the density until the 4 degree Celsius. With further जब आप टेम्परेचर को बढ़ाते हैं the kinetic energy of the molecule increase progressively and they start moving away from each other, increasing the volume and thus decreasing the density. तो खैर ये आपको इतना ज्यादा नहीं जानना है, बस आपको इतना याद रखना है कि water की डेंसिटी सबसे ज्यादा किस टेम्परेचर पे होती है। तो मैं क्या याद रखूंगा, 4 डिग्री सेल्सियस पे सबसे ज्यादा डेंसिटी होती है। Water जब आपका आइस मेल्ट होता है तो आपका कौन सा बॉन्ड ब्रेक होता है, आपका हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है वो मेरा ब्रेक होता है। तो अगर मैं इसको कंक्लूसिवली कह सकूं तो 4 degree Celsius the two effect thermal expansion and breaking of hydrogen bond balance each other and water जो होता है वो मैक्सिमम डेंसिटी पर आपको देखने को मिलता है। अब यही क्वेश्चन आपका ICMR JRF 2022 में पूछा गया है, ठीक है, कि सर आप सोच रहे होगे ना कि क्यों पढ़ा रहे हैं, इसीलिए पढ़ा रहा हूं कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि दो ice cubes are pressed over each other until they unite to form one block.
The force mainly responsible for holding them together, यानी कि जब आइस की बात कर रहा है तो ज्यादा कुछ सोचना ही नहीं है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग लगाओ आगे बढ़ो, बस कुछ करना ही नहीं था इस क्वेश्चन में। समझ में आ रही है बात? अब अगर मैं केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ जाता हूं, और एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे और भी था जो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। ये जो क्वेश्चन था जो मैं पहले पार्ट में डिस्कस करने वाला था, ये भी क्वेश्चन आपका ICMR 2022 में है। पूछ रहा है कि water at 24 degree Celsius feels much colder than air in the same temperature than and our body losses heat many times more quickly while in the water than it would in the air। तो कुल मिलाकर उन्होंने water और एयर का कंपैरिजन किया है, तो इसका रीजन क्या है? तो सिंपल सी बात है, अभी मैंने आपको समझाया कि water की डेंसिटी जो होती है वो ज्यादा होती है, तो water is a density, अगर मैं एयर के कंपैरिजन में जाएंगे, हालांकि यहाँ पे वो लाइन नहीं लिखी थी बट फिर भी आप कॉमन सेंस लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि water की जो डेंसिटी है वो एक उसमें एक यूनिक प्रॉपर्टी है। तो water जो है वो आपका डेंसर है एयर से। इसके अलावा water is a better conductor of the two, यानी कि जो water जो होता है वो बढ़िया, आपका अभी मैं आगे स्लाइड में लगाया था, ये आपका बेटर एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल्स होता है, ठीक है। तो यानी कि जो आपका बेटर कंडक्टर होता है, इसीलिए कोई भी चीज यहाँ पे अच्छे से डिसॉल्व हो जाती है, बाकी फर्दर चीजें आपको देखने को मिलेगा। और water is a much easier to touch and feel than air, तो ये सब गलत बात है, टेक्निकली ये उतना लाई नहीं करता है। तो इसका जो राइट आंसर आपका निकल कर आएगा वो आपका क्या निकल कर आएगा, ए और सी निकल कर आएगा, कि water जो है वो बढ़िया कंडक्टर है और water की डेंसिटी सबसे ज्यादा है, ठीक है। और बाकी अगर आपसे पूछेगा कि डेंसिटी water की सबसे ज्यादा किस टेम्परेचर पे होता है, तो हम क्या कहेंगे, 4 डिग्री सेल्सियस पे water की डेंसिटी सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूँ, केमिकल प्रॉपर्टीज में मैंने आपको बता दिया, जैसे कि अभी मैं आपको बताने ही वाला था कि water में यूनिक प्रॉपर्टी होती है, it act both as a base और एसिड दोनों का काम करता है, ठीक है। It can easily oxidize and reduce and further act as ligand to metals, समझ रहे हैं, मेटल के लिए एक लिगेंड का काम करता है। बहुत सारे आपने पढ़ा होगा कि या तो वो या तो वो आपका बेस के तरीके काम करेगा या तो वो एसिड के तरीके काम करेगा, लेकिन water एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो एसिड बेस दोनों तरीके काम करता है। और टेक्निकली जब आप इसको बोलेंगे तो आप इसको एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल बोलते हैं, मतलब ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें आप कह सकते हैं कि आपका एसिड बेस दोनों की प्रॉपर्टी होती है, उनको हम एम्फोटेरिक कहते हैं। बाकी अगर आपने बहुत ही बेसिक में जाएंगे तो एसिड बेस का कॉन्सेप्ट भी थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, हो सकता है एग्जाम में पूछ ले, जिसमें आपका आरेनियस का कॉन्सेप्ट आता है, ब्रांस्टेड लोरी का कॉन्सेप्ट आता है, और एक कॉन्सेप्ट कोई और आता है, अभी नाम नहीं याद आ रहा है। तो जैसे कि लॉरी ब्रांस्टेड कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि it can act an acid by ionizing the proton and base by accepting the proton. इन्होंने क्या बोला था कि एसिड क्या होगा, सिंपल सा समझ लो, एसिड जो होगा जो लॉस करेगा प्रोटॉन को पानी में, और बेस जो होगा वो आपका क्या करेगा, गेन कर लेगा प्रोटॉन को, ठीक है। और आरेनियस साहब ने शायद ये बोला था कि एसिड वो होते हैं जो प्रोटॉन H plus ion को पानी में डालने पर H plus ion release करते हैं, और बेस वो होते हैं जो OH माइनस रिलीज करते हैं। तो हालांकि ये आरेनियस का कॉन्सेप्ट गलत हो गया था, फिर ब्रांस्टेड लो, ब्रांस्टेड लॉरी का कॉन्सेप्ट आया था, एक कॉन्सेप्ट कोई और है, अभी मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, तो मैं आपको ये होमवर्क दूंगा कि आप एसिड बेस कॉन्सेप्ट को भी एक बार पढ़ लीजिएगा कि कौन सी तीन थ्योरी वहां पे दी गई थी। बाकी दो थ्योरी मैंने कंप्लीट कर दी है और बाकी जो water जो है वो आपका क्या है, एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल है, तो यहाँ तक मुझे कोई समस्या नहीं आएगी। अब मैं आगे बढ़ता हूं और थोड़ा सा मैं अगर आपको देखना चाहूं जैसा कि, और हाँ एक और इंपॉर्टेंट चीज है, however water is a neutral toward the litmus. जब आप किसी भी लिटमस पेपर पे तो आप पीएच उसका चेक करते हो तो लिटमस पे ये न्यूट्रल बिहेव करता है एंड इट्स पीएच जो होता है, water का पीएच जो होता है वो सेवन होता है एट 25 डिग्री सेल्सियस। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लिटमस पे ये न्यूट्रल के तरीके रहता है। अगर आपसे water का पीएच पूछा जाएगा आइडली तो वो आपका सेवन पीएच होता है। इसके बाद अगर मैं रिडॉक्स रिएक्शन की बात करता हूं तो water आपका ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों के तरीके काम करता है। मतलब कुल मिला के समझते जाओ कि सब कुछ ये कर लेगा, ये शक्तिमान है, समझ रहे हो, बस बात खत्म। इसके बाद ये हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन में भी करता है, एक्सीलेंट सॉल्वेंट होता है, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इसका 78 होता है। In addition water can easily hydrolyse many ionic and covalent compound को अच्छे से हाइड्रोलाइज कर देता है। इसके बाद हमने हार्ड एंड सॉफ्ट water को मैंने अभी आपको बता दिया है, तो बहुत ही शॉर्ट में आप इसको और देख लीजिएगा। सॉफ्ट water के यहाँ पे एग्जाम्पल, जैसे हार्ड water का जो एग्जाम्पल होगा वो आपका सी water होगा, कोई दिक्कत नहीं। सॉफ्ट water का एग्जाम्पल जो होता है वो आपका डिस्टिल्ड water है, रेन water है, ये आपके सॉफ्ट water में आते हैं। अब इफेक्ट ऑफ हार्ड water के इफेक्ट क्या होते हैं, तो जो हार्ड water होगा ऑब्वियस सी बात है वो लॉन्ड्री के लिए अनसुटेबल होगा, सिंपल सी कहानी है, याद रखिएगा। सोप्स जो आपके साबुन होते हैं वो सोडियम और पोटेशियम के salt of long chain fatty acid, ये भी आपने पढ़ा होगा। सोप कंटेनिंग सोडियम स्टेरेट आपके मॉलिक्यूल होते हैं, ये रिएक्ट करता है हार्ड water के साथ, इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बनाता है जिसको हम स्कम बोलते हैं, ठीक है। बस आपको इतनी कहानी आपको याद रखनी है, इसके ज्यादा बहुत ज्यादा आपको कुछ नहीं जानना है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत मुझे पूरा विश्वास भी है कि अब आप इसको पढ़ रहे होंगे ना तो आपको अपनी पुराने इंटर, इंटर कॉलेजेस के और हाई स्कूल के चीजें आपको याद आ रही होंगी, किस तरीके से हम किस तरीके से हम वहां पे क्वेश्चन को सॉल्व करते थे, या आपने इसको पढ़ा होगा। तो यहाँ पर जब आपकी रिएक्शन होती है जिसमें कंटेनिंग सोडियम स्टेरेट होता है जो हार्ड water के साथ क्या करता है, रिएक्ट करके क्या बनाता है, स्कम यानी कि मैल का फॉर्मेशन कर देता है। तो बहुत ही बेसिक्स था। इसके बाद आपको इसमें पढ़ लीजिएगा। इसके बाद हार्मफुल फॉर बॉयलर्स, जो आपके बहुत सारे बॉयलर इंडस्ट्री होते हैं उनके लिए जो आपका हार्ड water अगर होता है तो वो उनके लिए हार्मफुल होता है, क्योंकि water जो होता है वो एज अ यूज किया जाता है इन द प्रोड्यूसिंग स्टीम को प्रोड्यूस करने में किया जाता है। अगर आपका हार्ड water होगा तो वो थोड़ा सा दिक्कत करेगा, बस आपकी इतनी कहानी है, ठीक है। इसके अलावा आपको बहुत ज्यादा नहीं जानना है। टेम्परेरी हार्डनेस, परमानेंट हार्डनेस मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपका टेम्परेरी हार्डनेस होगा उसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ये आपका, अगर आप इसको हटाना चाहते हो तो आपको सिंपल केवल बॉईल करना है। अगर आपने water को बॉईल कर दिया तो जो टेम्परेरी हार्डनेस है कैल्शियम बाइकार्बोनेट और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, और एक चीज हमेशा याद रखिएगा, टेक्निकली टर्म होता है ये जो बाइकार्बोनेट जब भी आप पढ़ते हैं ना तो उसका बाइकार्बोनेट का मतलब ही होता है एच सी ओ थ्री। अब इसके आगे कैल्शियम कहोगे तो कैल्शियम लगा दोगे, मैग्नीशियम कहोगे तो आगे मैग्नीशियम लगा दोगे, ठीक है। तो बाई के फॉर्मेशन, बाई का जब आपका, अ, कुछ भी आपका फॉर्मूला कोई कहेगा तो बाई का मतलब हाइड्रोजन होता है और कार्बोनेट का मतलब सी ओ थ्री, तो बाई कार्बोनेट का मतलब एच सी ओ थ्री, ठीक है।
परमानेंट हाइड्रोजन हाइड्रेंस जो होती हैं इसको रिमूव कराने के लिए मुझे पर्टिकुलर कुछ प्रक्रिया करनी होगी। कौन सी प्रक्रिया करनी होगी उसको मैं आपको समझा देता हूँ। सॉफ्टनिंग ऑफ the water, जब मैं रिमूव करूंगा हार्डनेस को उसको मैं सॉफ्टनिंग कहूंगा। अब टेम्परेरी हार्डनेस के लिए मैं बॉयल कर दूंगा। बाकी ये लगा हुआ फिगर पढ़ लेना बेटा। एक आपका क्लार्क मेथड होता है, ये सब केमिस्ट्री की चीजें हैं, बहुत ज्यादा नहीं जाएगा, बट फिर भी एज अ सेफ साइड कोई भरोसा नहीं है ICMR का, तो थोड़ा सा पढ़ लेना। इसमें सा-, इस-, इसमें आपका स्लैक्ड लाइम यूज किया जाता है जो कि आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्लैक्ड लाइम होता है, ऐड किया जाता है हार्ड water में कंटेनिंग बाइकार्बोनेट, और स्लैक्ड लाइम जो है ये आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। अब यही सब चीजें होती है, कोई भी सीधा क्वेश्चन पूछ लेता है कि स्लैक्ड लाइम किसको कहते हैं, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम क्या बोलते हैं, स्लैक्ड लाइम बोलते हैं, ठीक है। लाइम का फॉर्म-, फॉर्मूला क्या है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये आपको याद रखना पड़ेगा। इसके बाद परमानेंट हार्डनेस के बारे में हमने चर्चा कर लिया है। इसको अगर मुझे ठीक करना होगा तो मैं वॉशिंग सोडा से मैं इसको ठीक करूंगा। कैसे? और वॉशिंग सोडा जो होता है वो आपका N A two C O three है बेटा। अब ये सब कॉपी में नोट डाउन करते जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लेगा कि ब्लीचिंग पाउडर कौन होता है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। ब्लीचिंग पाउडर बहुत पूछा जाता था एग्जाम में, ठीक है। वॉशिंग सोडा हो गया, बेकिंग सोडा हो गया, ठीक है। तो ये सब फॉर्मूला केमिस्ट्री में उठा लेना और आराम से मिल जाएगा, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लेना। बाकी यहाँ से जो आपको लाइम का फॉर्मूला आपको पता चल गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया, लाइम हो गया, और आपका जो वॉशिंग सोडा होता है वो आपका N A two C O three होता है। तो मैं इसको ऐड करूंगा तो ये आपका प्रेसिपिटेट हो जाएगा और मुझे water शुद्ध हो जाएगा मेरा। इसी तरीके से कैलगॉन मेथड होता है। इस मेथड में आपका जो कमर्शियल नेम होता है सोडियम हेक्सा मेटाफॉस्फेट, ये नाम याद रखना। कैलगॉन जो होता है ये आपका सोडियम हेक्सा मेटाफॉस्फेट को बोलते हैं, N A six P six O eighteen. तो इससे जब रिएक्शन कराओगे तब भी मेरा water क्या होगा, शुद्ध हो जाएगा। इसी तरीके से जो तीसरा मेथड होता है वो मेरा आयन एक्सचेंज मेथड होता है। इसमें आपके जो आपने जेन्युइन आप तो, अ, आपने टूल्स टेक्निक में भी आपने पढ़ा होगा किस तरीके से आयन एक्सचेंज मेथड और ये सारी चीजें वर्क करती हैं, तो बस यहीं पे वो इंपॉर्टेंट है। बस इसमें आपको ये नाम याद रखना है कि इस प्रोसेस में हम जियोलाइट या परम्यूटेड का यूज करते हैं। टेक्निकली जो कंपाउंड है उसको हम क्या बोलते हैं, परम्यूटेड बोलते हैं या जियोलाइट बोलते हैं, which is hydrated sodium aluminium silicate होता है। बस आपको इतना याद रखना है, sodium hydrogen sorry sodium aluminium silicate ये आपका कंपाउंड होता है। इसको हम यूज करके अपने water को शुद्ध कर लेते हैं। और इसमें फायदा क्या होता है कि आपका जो आपका जो ये रीजनरेशन भी हम परम्यूटेड का कर लेते हैं, मतलब हम चाहें तो हम इसको जो आपका परम्यूटेड यूज हुआ है उसको हम sodium zeolite get converted to calcium और magnesium zeolite regenerated for further use by treating with aqueous sodium chloride solution. अगर मैं इसमें सोडियम क्लोराइड डाल दूंगा तो मेरा जो कंज्यूम हुआ है परम्यूटेड वो मेरे को रीजनरेट हो जाएगा। तो ये आपकी कहानी हो जाती है जो कि आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो आपका एक और मेथड है, ये आपका फिगर भी दिया गया है तो बहुत ज्यादा नहीं जानना है, बस आपको जियोलाइट का नाम याद रखना, बस उससे ज्यादा कुछ नहीं जानना है। और एक आपका सिंथेटिक रेसिन मेथड होता है, ये आपका नया मेथड है। This method of softening of water is a prevalent nowadays. आज के डेट में पूछेगा कौन सा मेथड यूज करते हैं, तो हम सिंथेटिक रेसिन का मेथड यूज करते हैं। The method is superior to zeolite, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे बढ़िया मेथड जो आपका है वो आपका रेजिन मेथड है, because they remove all type of unwanted cation as well as anion present in the water. अब ये क्यों बढ़िया है। अब जैसे आपने आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी करोगे, सॉरी आयन एक्सचेंज मेथड में करोगे तो या तो आप कैटायन को हटा पाओगे तो एनायन को हटा पाओगे, यही तो कर पाओगे। लेकिन जो आपका सिंथेटिक रेजिन मेथड होता है इसमें आप एनायन कैटायन दोनों को हटा देते हो, तो इसीलिए इसको बढ़िया मेथड माना जाता है। बाकी इसमें आपका किस तरीके से होता है तो आपने इसको बहुत ज्यादा डिटेल में जानने की आवश्यकता नहीं है, बस आपको इतना ही याद रखना है। तो मैंने यहाँ पे water को कंप्लीट कर दिया है। नेक्स्ट पार्ट में हाइड्रोजन और भी बाकी क्वेश्चंस वगैरह को कर लेंगे। तो दो क्वेश्चंस को हमने सॉल्व कर लिया। आइस के बारे में आपका ICMR 2022 का क्वेश्चन था, और उसके अलावा आपके डेंसिटी के रिगार्डिंग जो चीजें थी। बाकी एक एक पॉइंट जो मैंने यहाँ पे आपको बताए हैं उसको बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा, एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाएगा। और water सीएसआईआर के भी सिलेबस में है तो हल्के में मत लीजिएगा। और water एक ऐसी चीज है जिसका आप बहुत ही बढ़िया यूज करते हैं, तो water के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो हर चीज को मैंने यहाँ पे कवर किया है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था, पढ़ के अच्छा भी लगा होगा, इसको लोड भी मत लो, लगा होगा कि यार नहीं जानते थे तो कम से कम आज water के बारे में इतनी सारी बातें तो जान लिए, ठीक है। और एज अ साइंस स्टूडेंट, चाहे आप बायोलॉजी के हो, चाहे आप फिजिक्स के हो, चाहे आप केमिस्ट्री के हो, अगर आपसे किसी ने पूछ लिया water के water की प्रॉपर्टी के बारे में, अगर आपने water की प्रॉपर्टी नहीं बता पाए तो आप ये नहीं कह सकते हो कि मैं जूलॉजी का स्टूडेंट हूँ या मैं बॉटनी का स्टूडेंट हूँ तो मैं water नहीं जानता हूँ, ठीक है। Water आप हर जगह पढ़ते हैं, प्लांट में पानी चढ़ता है उसमें water का रोल आता है, बहुत बढ़िया वहाँ पे कहानी चलती है। उसी तरीके से जूलॉजी में कहीं जाओगे, हर जगह आपको आपकी सेल्स में ही बत-, पता चला कि 65% जो है वो आपका water है, तो इसीलिए क्वेश्चन ICMR यहाँ से फ्रेम करता है, ठीक है। तो कभी-कभी आपको लगता है कि यार ये प-, पगला है ICMR, पता नहीं क्या-क्या क्वेश्चन बनाता है, तो ऐसा नहीं है। Water बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका कंटेंट है। दो क्वेश्चन पिछली बार आए थे, किस्मत अच्छी रही तो हो सकता है इस बार भी आपको क्वेश्चंस जो होंगे वो आपको देखने को मिलेंगे। बाकी ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.